C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है सामाजिक विज्ञान के पाठ्थे क्रम के अंतरगत कक्षा साथ की ध्वनी पाठ्थे पुस्तक सामाजिक एवं राजनितिक जीवन प्रिष्ट सोलह एकाई दो प्रिष्ट संख्या सत्रह राज्य सरकार शिक्षकों के लिए ये दो अध्याए अध्याए दो और तीन राज्य सरकार के बारे में हैं और ठोस उदाहरनों के जरिये सरकार के काम और ढाचे को प्रस्तुत करने का प्रयास करते हैं हमने इनमें स्वास्त के क्षेत्र से उदाहरन लिये हैं जबके कुछ दूसरे उधारन भी उतने ही महत्वपूर्ण हो सकते हैं। अध्याय दो लोगों के लिए बहुत महत्वर रखने वाले एक मुद्दे के रूप में स्वास्थे की चर्चा करता है। स्वास्थे सेवाओं के सार्वजनिक और निजी दोनों पहलू है। भारत में स्वास्थे सोविधाएं सबको प्राप्त नहीं है। हाला कि हमारा समविधान ये मानता है कि स्वास्थे का अधिकार हमारे मौलिक अधिकारों का भाग है। फिर भी वो समान रूप से सबके लिए उपलब्द नहीं है। यहां दिये गए विवरणों की मदद से विद्यार्थी ये देख पाएंगे कि सरकार से अपेक्षा की जाने वाली भोमिका और आदर्श क्या होने चाहिएं और उसके धांचे के पीछे किस प्रकार के तर्क वा आधार नहित हैं। वर्तमान स्थितियों को बदलने के कुछ तरीकों की भी चर्चा अध्याय में की गई है। यही बेतर होगा कि हम धैर्य पूर्वक उन्हें कई प्रशनों पर विचार करने के लिए प्रोत्थाहित करें। जैसे सबसे शक्तिशाली व्यक्ति कौन लग रहा है। विधायक से ये समस्या हल क्यों नहीं हो सकती है। आदे। उड़ने के लिए कई परिचित मामलों का चुनाव कर सकती हैं। जैसे पानी, यातायात, स्कूल की फीस, किताबे, बाल श्रम इत्यादे। वाल पेपर के माध्यम से इन्हें अपने विचार प्रस्तुत करने दीजिए। सरकार और उसके कार्यों पर चर्चा अमूमन, उबाव और रूखी हो जाती है। इसलिए ये और भी जरूरी हो जाता है कि इन अध्यायों को करते हुए हम कक्षा को ज्यादा शिक्षात्मक ब भरपूर बनाएं। अध्याय दो शीर्षक स्वास्थ में सरकार की भोमिका। प्रिष्ट अठारे से प्रिष्ट उनत्तिस तक। प्रिष्ट अठारे है। यहां बहुत से चित्र बने हुए हैं जिनमें स्वास्थ में सरकार की भोमिका प्रदरश्यत की गई है। लोकतंत्र में लोगों की ये अपेक्षा रहती है कि सरकार उनके कल्यान के लिए कार्रे करे। ये शिक्षा, स्वास्थ, रोजगार प्रदान करने एवं ग्रह निर्मान, सौट्कों के विकास तथा बिजली आदी उपलब्द कराने के माध्यमों से हो सकता है। इस अध्याय में हम स्वास्थ के अर्थ और उससे संबंधित समस्याओं को जाचेंगे। इस अध्याय के उपशीर्शकों को ध्यान से सुनिए। आपके विचार में ये विशय सरकार के काम से किस प्रकार जुड़ा हुआ है। प्रिश्थ 19. स्वास्थ क्या है? स्वास्थ के बारे में हम अनेग प्रकार से सोच चकते हैं। स्वास्थ का अर्थ है हमारा बीमारियों और चोट आदी से मुक्त रहना। लेकिन स्वास्थ केवल बीमारियों से संबंधित नहीं है। आपने पहले बताए कोलाज में से केवल कुछ स्थितियों को ही स्वास्थ से जोड़ कर देखा होगा। प्रय हम ध्यान नहीं देते हैं कि पहले बताई गई हर स्थिति का संबंध स्वास्थ से है। बीमारी के अलावा हमारे लिए उन कारणों पर भी विचार करना आवशक है जो हमारे स्वास्थ पर प्रभाव डालते हैं। उदारन के लिए यदि लोगों को पीने के लिए स्वच पानी और प्रदूशन मुक्त वातावरन मिले तो वे सामा नितया स्वस्थ रहेंगे। दूसरी ओर यदि लोगों को भरपेट भोजन न मिले अत्वा उन्हें घोटन भरी अवस्था में रहना पड़े तो उनके बीमार बढ़ने की संभावना अधिक है। हम सब चाहते हैं कि हम जो भी कारे करें चुस्ती से और उंचे मनुबल के साथ करें। सुस्त और अकर्मन्य रहना, चिंता ग्रस्त होना और लंबे समय तक डरे सह में रहना स्वास्थ जीवन के लक्षन नहीं है। हम सब को तनाव मुक्त और प्रसन रहना चाहिए। हमारे जीवन के ये सभी पहलू स्वास्थ के हिस्से हैं। क्या आप इन सभी चित्रों या इन में से कुछ को स्वास्थ से संबंधित समझते हैं। प्रिष्ट 19 पर दिये गए इन चित्रों को या इन में से कुछ को आप स्वास्थ से संबंधित समझते हैं। यदि हाँ, तो किस प्रकार? अपने सभू में चर्चा कीजिए। और यहां दिय गए चित्रों में दो स्थितियां छाटिये जो बीमारी से सम्बंदित नहीं है वे कैसे स्वास्थ से सम्बंदित हो सकती है इस पर दो बाग के लिखे प्रिष्ट 20 शीरशक भारत में स्वास्थ सेवाएं आईए भारत में स्वास्थ सेवाओं के कुछ पहलूं का परीक्षन करें मैं यहां पर दो तालिकाओं का वर्णन करूँगा जिसमें पहले भाग और दूसरे भाग के अंदर बताई गई स्थितियों की तुलना कीजिए क्या आप इन स्तंबों को कोई शीर्शक दे सकते हैं? पहला, संसार भर में भारत में सरवाधिक चिकित्सा महाविद्याले हैं और यहां सबसे अधिक डॉक्टर तयार किये जाते हैं लगभग हर वर्ष 30,000 से अधिक नए डॉक्टर योग्यत अपराप्त करते हैं दूसरी तरफ भारत के अधिकांश डॉक्टर शहरी क्षेत्रों में बसते हैं ग्रामवासियों को डॉक्टर तक पहुचने के लिए लंबी दूरी तै करनी पड़ती है ग्रामीन क्षेत्रों में जनसंख्या के मुकाबले डॉक्टरों की संख्या काफी कम है अब यहां देखे पिछले वर्षों में स्वास्थ सेवाओं की सुविधा में काफी वृद्धी हुई है सन 1950 में भारत में केवल 2717 अस्पताल थे सन 1990 में 11174 अस्पताल थे और सन 2017 में ये संख्या बढ़कर 23583 हो गई भारत में करीब 5 लाख लोग प्रतिवर्ष तपेदिख यानि टीबी इससे मर जाते हैं सुतंतरता प्राप्ती से अब तक इस संख्या में कोई परिवर्टन नहीं हुआ है हर वर्ष मलेरिया के लगभग 20 लाख मामलों की रिपोर्ट प्राप्त हुई है ये संख्या कम नहीं हो रही है अब यहां सुनिये भारत में विदेश्वों से बहुत बड़ी संख्या में इलाज कराने हे तू चिकित साप परियटक आते हैं वे उपचार के लिए भारत के कुछ ऐसे अस्पतालों में आते हैं जिनकी तुलना भारत के सर्वश्ट्रेष्ट अस्पतालों से की जा सकती है यहीं दूसरी और हम सब को पीने का स्वच जल उपलवद नहीं करा पा रहे हैं संचारनिया बीमारियां पानी के दौरा एक से दूसरे को लगती है इन बीमारियों में से 21 प्रतिशत जल जनित होती है जैसे हैजा, पेट के कीड़े और हैपिटाइटिस भारत विश्व का दवाईया निर्मित करने वाला तीसरा बड़ा देश है और यहां से भारी मात्रा में दवाईयों का निरियात होता है वहीं दूसरी तरफ भारत के समस्त बच्चों में से आधों को खाने के लिए भोजन परियाप्त नहीं मिलता है और वे आलप पोशन के शिकार रहते हैं बीमारियों से बचाओ और उनके उपचार के लिए हमें उचित स्वास्त सेवाएं चाहिए जैसे स्वास्त केंद्र, अस्पताल, परिक्षणों के लिए प्रयोक शालाएं एम्बुलेंस के सुविधा, ब्लट बैंक आदे जो मरीजों को आवश्चक सेवा और देख भाल उपलब्ध करा सकें ऐसी सुविधाओं की विवस्था को चलाने के लिए हमें स्वास्त सेवकों, नर्सों, योगे डॉक्टरों तथा अन्य विशेशग्यों की जरूरत है जो परामर्श दे सकें, रोक की पहचान कर सकें और इलाज कर सकें मरीजों के इलाज के लिए हमें आवश्चक दवाईया वा उपकरन भी चाहिए जब हम बिमार होते हैं, तो अपने इलाज के लिए हमें इन सुविधाओं की जरूरत पढ़ती है भारत में प्राय कहा जाता है कि हम सब को स्वास्त सेवायं प्रदान करने में असमर्थ हैं क्योंकि सरकार के पास इसके लिए परयाप्त धन और सुविधाय नहीं है पहले बताए गए एक तरफ के स्तंब को सुनने के बाद क्या आप इससे सही मानते हैं? चर्चा कीजिए प्रिष्ट 21 भारत में बड़ी संख्या में डॉक्टर, दवाखाने और अस्पताल हैं देश में सार्वजनिक स्वास्त सेवाओं को चलाने का परयाप्त अनुभव और ज्ञान भी उपलब्द है ये ऐसे चिकित साले और स्वास्त के अंदर हैं जिनें सरकार चलाती है सरकार अपनी जनसंख्या के एक बड़े भाग की देखभाल करने में समर्थ है जो सैक्ड़ों और हजारों गाउं में फैली हुई है इस विशे पर हम बाद में अधिक विस्तार से बताएंगे साथी चिकित सा विज्ञान में बहुत असाधरन प्रगती हुई है जिसके चलते देश में इलाज के नई तकनीकें और विधियां उपलब्द हैं फिर भी जो बाद में बाद कही गई है उससे पता चलता है कि हमारे देश में स्वास्थिक्य स्थिती कितनी खराब है अभी बताए गए सकारात्मक विकास के बाद भी हम जनता को उचित स्वास्थि सेवान देने में असमर्थ हैं ये विरोधा भास जनक स्थिती है, जो हमारी अपएक्षाओं के विपरीत है, हमारी देश के पास पैसा है, ग्यान है और अनुभवी व्यक्ति हैं, फिर भी हम सब को आवश्यक स्वास्त सेवाइं देने में असमर्थ हैं, हम यहां इसके कुछ कारणों को आपको बताएंगे. यह एक चित्र है, उसमें लिखा है, सरकारी अस्पतालों के मरीजों को अकसर ऐसी लंबी लाइनों में खड़े होकर इंतजार करना पड़ता है, हाकिम शेख की कहानी, हाकिम शेख पश्चिम बंग खेत मजदूर समिती, पी बी की एम एस के एक सदस से थे, जो पश्चिमी बंगाल में खेती हर मजदूरों का एक संगठन है, 1922 में एक शाम वे चलती हुई ट्रेन से गिर गए और उन्हें सिर में गंभीर चोटे आई, उनकी हालत बहुत नाजुक थी और उन्हें तुरंत इलाज की आवशक्ता थी, उन्हें कोलकाता के एक सरकारी अस्पताल में ल या उनके इलाज के लिए जरूरी विशेशक्य नहीं थे, इस प्रकार अत्यंत गंभीर हालत में उन्हें 14 गंटे के अंदर 8 सरकारी अस्पतालों में ले जाये गया, किन्तु किसी ने भी उन्हें भरती नहीं किया गया, अंत में उन्हें एक निजी अस्पताल में भरती करा गया, जहां उनका इलाज किया गया, उन्होंने अपने इलाज पर बहुत पैसा खर्च किया, जिन अस्पतालों ने उन्हें भरती करने से इंकार कर दिया था, उनके उपेक्षा पूर्ण रवये से नाराज और क्शिब्द होकर, हाकिम शेख एवं पी बी की एस एम ने कोट में मुकदमा दायर कर दिया, यहां बताए गई कहानी को आप भी पढ़िए, और कल्पना कीजिए कि आप एक न्याय धीश हैं, आप हाकिम शेख को क्या कहेंगे, पेज 22, शीरशक एक इलाज का खर्च, अमन और रंजन अच्छे मित्र हैं, रंजन का परिवार साधन संपन ह जबकि अमन के माता-पिता जैसे तैसे गुजारा चलाते हैं, रंजन बस से उतरते हुए अमन को देखकर बोला, अरे अमन, बड़े दिनों बाद मिला, कैसी हो, वो बोला, मुझे वाइरल बखार हो गया था, और अस्पताल में जाना पड़ा, अच्छा, मुझे भी वाइर अस्पताल की बिल्डिंग ऐसी चका-चक दिखती थी, कि मुझे लगा कोई पांच सितारा होटल है, अमन ने कहा, डैडी कह रहे थे ये एक प्राइवेट अस्पताल है, और बढ़िया से बढ़िया सोविधाई यहां मिलती है, डिसेप्शन काउंटर पर ही डैडी को जगमक जगमक था, डॉक्टर ने मुझे बहुत से परीक्षन करवाने को कहा, पर वहां तो सब लोग दोस्तों की तरह बाते कर रहे थे, एक महिला ने जाज के लिए मेरा खून लिया, उसने बातों बातों में खूब मजाग किया, और मुझे दर्द का पते ही नहीं चला, डॉक्टर बोली, क्या तुमने रियल्टी टिवी पर बैटमेन वाला जुटकुला सुना है, जब सारे परीक्षनों के नतीजे आ गए, तो हम वापिस डॉक्टर के पास गए, उन्होंने नतीजों को देखा और कहा, सब कुछ ठीक ठाक है, मुझे सिर्फ वाइरल हुआ है, उन्होंने कुछ दवाईयां लिख दी, और अराम करने को कहा, डॉक्टर बूला, हाँ तो छोड़े जनाब, ये गुलावी गोली दिन में तीन दफ़ा लेनी है, ये सफेद वाली सोने से पहले, और ये शरीर के दर्द के लिए है, और ये एक सिरफ है, गवराव नहीं, सबसे इंतजार कर रहा हूँ, अच्छा, अपनी तो कहो, तुम किस अस्पताल में गए, हम, वो तुम्हारे वाले अस्पताल जितना अच्छा तो नहीं था, पहले तो अबबा मुझे ले ही नहीं जाना चाहते थे, चोकि इसमें बहुत समय लगने वाला था, और सच में, कि एक लंबी लाइन में इंतजार करना पुड़ा, मेरी तबियत इतनी खराब हो रही थी, कि मैं पूरे समय अबबा के साहरे टिका रहा, जब हमारी बारी आई, तो डॉक्टर ने मेरी जाच की, और खून की जाच कराने के लिए कहा, इसके लिए हमें एक लंबी लाइन में ख असपताल गए, उस दिन वहाँ कोई दूसरी डॉक्टर बैठी थी, डॉक्टर बोली, मुझे इसका OPD कार्ड दिखाओ, और खून की रिपोर्ट, जल्दी करो, देखने के बाद बोली, इसे वाइरल हुआ लगता है, कोई फिकर की बात नहीं है, बुखार उतारने की ये ग और मेरे इलाज में ज्यादा खर्च हो गए, दूसरा बच्चा सोचने लगा, अच्छा, मेरे इलाज में तो ज्यादा खर्च नहीं हुए, प्रिष्ट चौबीस, शिर्शक सार्वजनिक और निजी स्वास्त सिवाएं, इस कहानी से आप समझ गये होंगे, कि हम स्वास्त सि सिवाओं को दो मोटे वर्गों में बांट सकते हैं, अ, सार्वजनिक स्वास्त सिवाएं, ब, निजी स्वास्त सिवाएं, सार्वजनिक स्वास्त सिवा, स्वास्त केंद्रों वा अस्पतालों की एक श्रिंखला है, जो सरकार दोरा चलाई जाती है, ये केंद्र वा अस्पत आपस में जुड़े हुए हैं जिससे ये शेहरी वग्रामीन दोनों क्षेत्रों को सुविधायं प्रदान करते हैं और सभी बीमारियों साधारन से लेकर विशेश दिखभाल की जरूरत वाले बीमारियां इनका इलाज प्रदान करते हैं ग्राम के स्तर पर एक स्वास्थ केंदर होता है जहां प्रायह एक नर्स और एक ग्राम स्वास्थ सिवक रहता है इन्हें सामाने बीमारियों के इलाज के लिए प्रशिक्षन दिया जाता है और वे प्राथमिक स्वास्थ केंदर के डॉक्टरों की देखरेख में कारे करते हैं ग्रामिन ख्षेत्र में ऐसा केंदर कई गाओं की जरूरतों को पूरा करता है जिला स्तर पर जिला अस्पताल होता है जो इन सभी स्वास्त केंदरों की देख रेख करता है बड़े शहरों में कई सरकारी अस्पताल होते हैं जैसे एक वो था जिसमें अमन को ले जाये गया था और ऐसे में विशेष्ट सरकारी अस्पताल हैं जिनका जिक्र हाकिम शेख की कहानी में हुआ था इस स्वास्त सेवा को कई कारणों से सारवजनिक कह जाता है सरकार ने सभी नागरिकों को स्वास्त सेवाय प्रदान करने की वचन बद्धता को पूरा करने के लिए ये अस्पताल तथा स्वास्त केंद्र स्थापित किये हैं इन सिवाओं को चलाने के लिए धन उस पैसे से आता है जो लोग सरकार को टैक्स के रूप में देते हैं इसलिए ये सुविधाएं सब के लिए हैं सारवजनिक स्वास्थे विवस्था का एक महतवपून पहलू ये है कि इसका उद्देश अच्छी स्वास्थे सेवाएं निशल्क या बहुत कम खीमत पर देना है जिससे घरीब लोग भी इलाज करा सकें स्वास्थे सेवाओं का अन्य महतवपून का रहे है बीमारियों जैसे टीबी, मलेरिया, पीलिया, दस लगना, हैजा, चिकन गुनिया, आदी को फैलने से रोकना इसकी विवस्था सरकार को लोगों के सहयोग से करनी होती है अन्य था ये असफल हो जाएगी जब आप बीमार होते हैं तो कहां जाते हैं? क्या आपको किन ही कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है? अपने अनुभवों के आधार पर एक अनुच्छेद लिखिये सरकारी अस्पताल में अमन को किन कठिनाईयों का सामना करना पड़ा? आपके विचार से अस्पताल कैसे बेहतर ढंग से काम कर सकता है चर्चा कीजिए रंजन को इतना अधिक पैसा क्यों खर्च करना पड़ा कारण बताईए निजी चिकित सालेओं में हमें किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है चर्चा कीजिए हमीं सरकार को कर क्यों देना चाहिए सरकार कर से प्राप्त धन का उप्योग विभिन्र प्रकार की सार्वजनिक सेवाओं को मोहिया करवाने में खर्श करती है जिससे सभी नागरिकों को फाइदा होता है प्रतिरक्षा, पुलिस, न्यायिक व्यवस्था राजमार्ग इत्यादी कुछ सिवाओं से सभी नागरिकों को लाब होता है अन्य था, इन सिवाओं की व्यवस्था स्वयम नागरिक नहीं कर सकते करों से ही कुछ विकासात्मक कारिग्रम एवं सिवाएं उपलब्ध होती है जैसे शिक्षा, स्वास्थ, रोजगार, सामाजिक कल्यान, व्यवसाइक प्रशिक्षन इत्यादी जिससे जरूरत मंद नागरिकों को लाब मिलते हैं करों से प्राप्त धनका उप्योग, कुछ प्राकरतिक आपदाओं जैसे बाढ़, भुकंप, सुनामे आदी मामलों में राहत एवं पुनर्वास के लिए भी किया जाता है अंतरिक्ष, परमानों एवं प्रक्षे पास्तरों से संबंदित कारिक्रमों को भी करों के द्वारा प्राप्त राजस्व से ही चलाया जाता है सरकार खास्तरों से गरीबों को कुछ सेवाएं प्रदान करती है जो वे बाजार से नहीं खरीद पाते इसका एक उदाहरन स्वास्ते संबंदित सेवा है क्या आप ऐसे अन्य उदाहरन दे सकते हैं? प्रिश्ट 25 उदाहरन के लिए मच्चरों को पैदा होने से रोकने के लिए अभ्यान को सफल बनाने के लिए ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि खेतर के सभी लोग अपने कूलरों वगर की छतों आदी पर पानी एकत्र नहोने दें हाकिम शेख के प्रकरण को आप पुना हियाद करिए क्या आप जानना चाहेंगे? कि उनके मामले में कोट ने क्या निरने दिया? हमारे सम्विधान के अनुसार लोगों के हित को सुनिश्चित करना और उनको स्वास्थ सिवायं प्रदान करना सरकार का प्राथमिक करतव्य है सरकार को हर व्यक्ति के जीवन के अधिकार की रक्षा करनी है अधालत ने कहा कि हाकिम शेख को जितनी कठनाईयों से गुजरना पड़ा उसमें उनकी जान भी जा सकती थी यदि कोई अस्पताल समय पर व्यक्ति को इलाज नहीं प्रदान कर पाता है तो इसका तादपर्य है उसे जीवन के सुरक्षा नहीं दी जा रही है अधालत ने ये भी कहा कि सरकार का करतव्य है कि वो मरीजों को आवश्यक स्वास्थ सेवाएं दे जिसमें आकasmें के लाज की सुविदा भी सम्भित हो अस्पताल और उनके सौस्ते सम Colemanधिक कार्मचारियों को आवश्यक लाज प्रदान करने की जिम्मधारी पूरी करनी चाहिए कई सरकारी अस्पतालों ने हाकिम शेक का लाज करने से मना कर दिया था इसलिए अदालत ने राज्य सरकार को निर्देश दिये कि वो हाकिम शेक दोरा इलाज पर व्याय किये गए पूरे खर्श का भगतान करे यहाँ चित्र हैं दो पहला गाउं के एक स्वास्त के इंदर में मरीज को दवाई देती हुई एक डॉक्टर दूसरा चित्र जिन्हें रोकपाना संभव है शीर्शक निजी स्वास्त सिवाएं हमारे देश में कई तरह की निजी स्वास्त सिवाएं पाई जाती है बड़ी संख्या में डॉक्टर अपने निजी दवाखाने चलाते हैं ग्रामीन ख्षेत्रों में पंजेकरित चिकिस्था व्यवसाई आर एमपी मिल जाते हैं शहरी ख्षेत्रों में बड़ी संख्या में डॉक्टर हैं जिनमें से बहुत से विशेशग्य की सेवाएं प्रदान करते हैं निजी रूप से चलाय जा रहे अस्पताल वा नर्सिंग होम भी हैं काफी संख्या में प्रयोक्षालाएं हैं जो परीक्षन करती हैं वा विशेश्ट सुविधाय उपलब्द कराती हैं जैसे एक्सरे, अल्ट्रसाउंड आदे ऐसी दुकाने भी हैं जहां से हम दवाईएं खरीद सकते हैं किन किन अर्थों में सार्व जने के स्वास्थ ही विवस्था सब के लिए उपलब्द एक सिवा है कुछ प्राथमिक स्वास्थ केंद्रों, अत्वा, अस्पतालों की सुची बनाईए जो आपके घर के आसपास हैं अपने अनुभव से, अत्वा, उनमें से किसी एक में जाकर केंद्र चलाने वाले लोगों का और वहां दी जाने वाली सुविधाओं का पता लगाईए प्रिष्ट 26 जैसा कि इनकी नाम से ग्यात होता है निजी स्वास्थ सेवाओं पर सरकार का स्वामित्व अत्वा नियंत्र नहीं होता सार्वजनिक स्वास्थ सेवाओं के विपरीत इन निजी स्वास्थ संस्थाओं में मरीजों को हर सेवा के लिए बहुत धन व्याय करना पड़ता है आज निजी स्वास्त सेवाएं चारों और दिखाई देती है अब तब बड़ी-बड़ी कमपनियां अस्पताल भी चलाती है कुछ कमपनियां दवाईयों को बनाने और बेचने में भी लगी है शेहर के कोने-कोने में दवाईयों की दुकाने देखी जा सकती है इच्छित रहिए दिल्ली के एक प्रमुख निजी अस्पताल में आपरेशन के बाद मरीजों की देखभाल का कमरा शिर्शक, स्वास्त सेवा और समानता क्या सब के लिए परियाप्त स्वास्त सेवाएं उपलब्ध हैं? हम भरत में ऐसी स्थिति का सामना कर रहे हैं जहां निजी सेवाएं तो बढ़ रही हैं, परन्तु सार्वजनिक नहीं ऐसी दिशा में लोगों को मुख्यत है निजी सेवाएं ही उपलब्ध हो पाती हैं ये शहरी क्षेत्रों में केंद्रित हैं इन सेवाओं का मूल भी अपेक्षाक्रत अधिक रहता है दवाईयां महंगी होती है बहुत से लोग उन्हें खरीदने में समर्थ नहीं होते और इसलिए जब परिवार में बीमारी होती है तो उन्हें रिन लेना पड़ता है कुछ निजी सेवाएं अधिक कमाने के लिए प्रायह ऐसे कार्यों को प्रोटसाहिद करती है जो सही नहीं है कई बार सस्ते तरीके उपलब्ध होने पर भी उनके प्रयोग नहीं किये जा सकते उधारन के लिए प्रायह देखा जाता है कि कोछ चिकित सक जरूरत से ज्यादा दवाईयां इंजेक्शन या सेलाइन आधि की सलाह देते हैं जबके साधारन इलाज भी परयाप तो हो सकता है आपके घर के पास कौन सी निजी स्वास्त सेवाएं उपलब्ध है उन्हें चलाने वाले लोगों और वहां दी जाने वाली सुविधाओं का पता लगाईए भारतिय आयुरवग्यान परिशत का आयुरवग्यान नैतिक सहिंता कहता है जहां तक संभव हो प्रतेक चिकित्सक को आउशधों के जेनरिक नाम ही उपचार पर्चों में लिखने चाहिए और सुनिश्चित करना चाहिए कि ये युक्त युक्त और उपयुक्त रूप में हूँ स्वास्थ सेवा को और अधिक किफायती कैसे बनाय जा सकता है इस पर चर्चा करें इस चित्र है जन आउशधी मेडिकल स्टोर्स प्रिष्ट 27 तथ ये है कि जन संख्या के 20 प्रतिशत लोग ही बीमारी के दौरान आवश्चक दवाईयों को खरीदने में सक्षम होते हैं वे लोग भी जने हम घरीब नहीं समझते दवा संबंधी खर्चों को उठाने में कठनाई का अनुभव करते हैं एक अध्यान में ये पाया गया कि जो लोग अस्पताल में किसी बीमारी या चोट लगने के कारण भरती होते हैं उनमें से 40 प्रतिशत लोग खर्चों का भुकतान करने के लिए पैसे उधार लेते हैं या अपनी कुछ संपते बेचते हैं गरीब लोगों के लिए परिवार में हर बिमारी चिंता और मुसीबत का कारण बन जाती है इससे भी बड़ी बात ये है कि ऐसी स्थिती बार-बार आती है गरीब लोग पहले ही पोशन की कमी का शिकार होते हैं ये परिवार उतना भुजन नहीं खाते जितना ही ने खाना चाहिए इन्हें जीवन की आधार भूत आवशकता हैं इसे पीने का पानी, घर के लिए पर्याप्त जगह, साफ वातावरन तक उपलवद नहीं हो पता और इसलिए उनके बीमार पढ़ने की संभावना अधिक रहती है बीमारी पर होने वाले खर्च से उनकी हालत और खराब हो जाती है कभी-कभी केवल पैसा ही लोगों के बहतर इलाज में बाधग नहीं होता उदारण के लिए महिलाओं को तुरंत इलाज के लिए डॉक्टर के पास नहीं ले जाये जा सकता कई आदिवासी क्षेत्रों में स्वास्त केंद्र कम है और वे भी अच्छी तरह नहीं चलाये जाते हैं वहां निजी स्वास्त सेवाएं भी उपलब्ध नहीं है शीरशक क्या किया जा सकता है इसमें कोई संदेह नहीं है कि हमारे देश में लोगों के स्वास्त की दशा अच्छी नहीं है ये सरकार का उत्तरदाइत वह है कि वो अपने सब नागरिकों को विशेश कर गरीबों और सोविधा हीनों को गुनातमक स्वास्त सेवाइं प्रदान करे फिर भी लोगों का स्वास्थ जितना जीवन की आधार भूत सुविधाओं पर और उनकी समाजिक स्थिती पर निर्फर है उतना ही स्वास्थ सेवाओं के उपर भी इसलिए लोगों के स्वास्थे की दैशा सुधारने के लिए दोनों पक्षों पर कारे करना आवशक है तीन चित्र है पहला ग्रामीन इलाखों में अक्सर एक जीप ही मरीजों के लिए चलता फिरता दवाखाना बनके आती है दूसरा चित्र एक गर्वती औरत को एक योगे डॉक्टर को दिखाने के लिए कई किलो मीटर पैदल चलना पड़ता है तीसरा सतत विकास लक्षतीन उत्तम स्वास्थ और खोशाली www.in.undp.org गुड हेल्थ और वेल बिइंग प्रिष्ट अटाइस शीर्षक केरल का अनुभाव 1996 में केरल सरकार ने राजे में कुछ महत्वपून परिवर्थन किये राजे के पूरे बजट का 40 प्रतिशद पंचायतों को दे दिया गया इससे पंचायतें अपनी आवेशक्ताओं को योजना बद्ध कर उनकी पूर्ति कर सकते थी इससे गाउं के लिए पीने का पानी, आहार, अड़ों के लिए विकास और शिक्षा आदी के लिए उचित व्यवस्था सुनिश्चित करना संभव हो सका इसके फलस्वरूप जल वितरन व्यवस्था की जाच की गई स्कूलों और आगनवारियों के काम को सुनिश्चित किया गया और गाउं की विशेश समस्याओं पर ध्यान दिया गया स्वास्त केंद्रों में भी सुधार किया गया इन सब कार्यों से इस थिती में सुधार आया इतने प्रयात्नों के बाद भी कुछ समस्याएं तो बनी रही जैसे दवाईयों की कमी, अस्पतालों में अपरियाप्त बिस्तर, परियाप्त डॉक्टरों का न होना आदे इन समस्याओं को दूर करने की आवशक्ता है अधिक जानकारी के लिए लॉग इन करें आईए अब एक अन्य देश का उदाहरण देखें और स्वास्ते संबंधी मुद्धों पर उनकी कार्यपधती को जाने शिर्शक कोस्टारिका का तरीका कोस्टारिका को मध्ध अमेरिका का सबसे स्वास्थ देश माना जाता है इसका मुख्यकारण उनके सब्विधान में नहित है कई वर्षों पहले कोस्टारिका ने एक बहुत महत्वपूर्ण निरन लिया था कि वे देश में सेना नहीं रखेंगे इससे उन्हें सेना पर व्याई किये जाने वाले धन को लोगों की शिक्षा, स्वास्थ और अन्य अधार भूद जरूरतों पर खर्च करने में मदद मिली कोस्टारिका की सरकार मानती है कि देश के विकास के लिए देश का स्वस्थ होना जरूरी है और इसलिए अपने देशवासियों के स्वास्थे पर बहुत ध्यान देती है कोस्टारिका की सरकार अपने सभी निवासियों को स्वास्थे के लिए मूर्भूद सिवाएं वस्विधाएं देती है जैसे पीने का सुरक्षित पानी, सफाई, पोशन और आवास स्वास्ते की शिक्षा को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है और सभी स्थरों पर स्वास्ते संबंधि ज्ञान शिक्षा का एक जरूरी भाग है भारत के नक्षे में केरल राज्य को गुलाबी रंग से दिखाए गया है यहां आगे भारत का नक्षा दिया गया है इस नक्षे पर अपनी पैंसिल से केरल राज्य की आकरती बनाईए प्रिष्ट 29 अभ्यास एक इस अध्याय में आपने पढ़ा है कि स्वास्थ में सिर्फ बीमारी की बात नहीं की जा सकती सम्विधान से लिए गए एक अंच को यहां पढ़िए और अपने शब्दों को समझे कि जीवन का स्थर और सार्व जाने के स्वास्थ के क्या मायने होंगे 2. सबके लिए स्वास्थ की स्विधाएं उपलब्ध कराने के लिए सरकार कौन-कौन से खदम उठा सकती है चर्चा कीजिए 3. आपको अपने इलाके में उपलब्ध सार्वजनिक और निजी स्वास्थ सेवाओं में क्या-क्या अंतर देखने को मिलते हैं तालिका को भरते हुए इनकी तुलना कीजिए और अंतर बताईए तालिका है शीर्शक सोविधा जिसमें नीचे है निजी और सार्वजनिक आगे सामर्थ उपलब्धता गुनवत्ता ये आपको भरना है चार पानी और साफ सफाई की गुनवत्ता को सुधार कर अनेक बिमारियों की रोक्थाम की जा सकती है उदाहरन देते हुए इस कथन को स्पष्ट कीजिए सम्विधान का एक महतवपूर्ण हिस्सा ये कहता है कि पोशहार स्तर और जीवन स्तर को उचा करने तथा लोक स्वास्थे का सुधार करने का राज्य का करतव्य है एक चित्र है उसमें लिखा है clean water and sanitation सतत विकास लक्ष छे जल और सुच्चता www.in.undp.org शब्द संकलन सार्वजनिक वो सेवा या कार्य जो देश के सब लोगों के लिए है और मुख्य रूप से सरकार दोरा आयोजित किया जाता है इसमें स्कूल, अस्पताल, टेलेफोन सेवाय आदी शामिल है लोग इन सेवाओं की मांग कर सकते हैं और यदि संस्थाएं ठीक से काम नहीं करती हैं तो इन पर सवाल उठा सकते हैं निजी वो सेवायकार जो किसी व्यक्ति ये कमपनी दोरा अपने मुनाफे के लिए आयोजित किया जाए ये वेविदेशी परियटक हैं जो इस देश के उन अस्पतालों में अपना इलाज कराने के लिए विशेश रूप से यहां आते हैं जहां उन्हें अपने देश की तुलना में बहुत कम मूल्य पर विश्वस्तरीय सुवधाय प्राप्त हो जाती हैं संचारनीय बीमारिया ये वे बीमारिया हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को कई माध्यमों से संचारित करती हैं जैसे पानी, भोजन, हवा, इत्यादी O.P.D. ये आउट पेशन डिपार्टमेंट जब बाहिय रोगी विभाग का संच्शिप्त रूप है अस्पताल में किसी विशेश वार्ड में भरती होने से पहले रोगी O.P.D. में जाते हैं नैतिक आचार किसी व्यक्ति के व्यवहार को प्रवावित करने वाले नैतिक सिधांत जैनिरिक नाम दवाओं के रासाइनिक नाम वे दवाओं में प्रयुक्त सामगरी को पहचान करने में मदद करते हैं वे विश्व स्तर परमानेता प्राप्त हैं उदारहन के लिए एसिटाइल सॉलिसेलिक एसिड एसिड एस्प्रीन का जैनिरिक नाम है इसी के साद नौ अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय दो यहां समाप्त हुआ वाचक नीरच्छर्म सामाजिक एवं राजनितिक जीवन अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनी पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रन बटी लैंग लिंग्डो तकनीकी सहायक विकास सांगवान निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुक्रेती निर्माण एवं निर्देशन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत